Namaskar, I am Manisha and welcome you all in Manisha's world blog. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आजकल की जनरेशन या यूँ कहें जो इंटरव्यू के लिए जा रहा है या जो स्टूडेंट अपने करियर को आगे मुकाम पे पहुँचाने की तैयारी कर रहा है, वो कभी-कभी ऐसा होता है कि वो उस फील्ड को चूज़ करने में उसको काफ़ी प्रॉब्लम आती है। मतलब कि वो चूज़ नहीं कर पाता है कि उसको लाइफ में क्या करना है। और अगर वो किसी एक फील्ड को चूज़ कर लेता है तो फिर उसमें उसको नेगेटिविटी उसके दिमाग में आने लगती है कि ये फील्ड मेरे लिए शायद अच्छा नहीं था, मुझे ये फील्ड को चूज़ नहीं करना चाहिए था, मुझे किसी और फील्ड को चूज़ करना चाहिए था। और यही नेगेटिविटी जो है उसके दिमाग में आती रहती है, तो वो वहाँ पे प्रॉब्लम में पड़ जाता है और जो उसने जो उसने एक राह चुनी है वो वहाँ से उस ट्रैक से हट जाता है। और यही ट्रैक से हटने की वजह से उसके जो भी डिज़ायर हैं, जो भी सपने हैं लाइफ में, वो सब वैसे के वैसे ही रह जाते हैं। तो सबसे पहली बात है कि बिलीव इन योर सेल्फ, आपको खुद में बिलीव करना पड़ेगा, तब जा कर के ही आप कुछ कर सकते हैं। अगर आपने एक फील्ड चुनी है तो आप उसी फील्ड को आगे बढ़ाएं, उसको ही अपना आ, कहते हैं ना मेन जो लक्ष्य है उसको रखें। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला आप एक पेपर लें, उस पेपर पे आपकी जो भी विश है, डिज़ायर है, उसको लिखें। यानी कि अगर आप चाहते हैं कि एक बहुत ही अच्छी जॉब और दस करोड़ पाँच करोड़ जितनी भी डिज़ायर है कि आपको इतनी जॉब करनी है और इतना कमाना है, इससे भी ज़्यादा कमाना है, तो ये आपके दिमाग में थोड़ी सी आएगी कि अरे ये कैसे पॉसिबल है। अगर आपने क्वेश्चन मार्क किया और आपको ये पेपर पर लिखते वक्त थोड़ा सा भी दिमाग में अगर ऐसा डाउट आया तो आप ये पेपर उसी वक्त फाड़ कर फेंक दें, क्योंकि अगर आपने अपने दिमाग में ये क्वेश्चन मार्क कर दिया कि ये आप नहीं कर सकते हैं तो आप सच में वो काम नहीं कर सकते हैं। तो अगर आपको इसमें हंड्रेड परसेंट आपको रिज़ल्ट चाहिए तो आप जब भी पेपर पे लिख रहे हैं तो आप उस चीज़ को फुल हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि नहीं, I can do and I will do, I will definitely do this work. और उसके बाद आपका जहाँ पे बेड है उस बेड के ठीक उसको उस पेपर को ऐसी जगह पे आप पेस्ट करें जहाँ पे आपका बेड है, बेड के उठने के साथ आप उस पेपर को सामने से देखेंगे, तभी ये वर्क करेगी। Each and every day you will see और you will get the result yourself, you will boost yourself definitely these works.
तो आपको खुद ब खुद महसूस होगा, क्योंकि आप हर दिन हर वक्त उस चीज़ को महसूस करेंगे, उस चीज़ को उठते बैठते देखेंगे, तो आपको एहसास होगा कि आपने जो किया वो सच में ही किया और ये धीरे-धीरे आपको काम करना शुरू करेगी। लेकिन सबसे पहला है कि आपको खुद में विश्वास करना पड़ेगा। विश्वास करेंगे तभी ये काम होगा। इसके बाद इसके अलावा है कि मैं एक शिव और पार्वती का मंत्र, एक मंत्र है वो मैं लिखूंगी, मतलब ड्रॉ करूंगी। आपको इसको पेपर में ड्रॉ करके अपने पोर्टफोलियो के साथ रखना है। आपका जब भी जब भी इंटरव्यू के लिए आप जा रहे हैं तो आपका पोर्टफोलियो साथ में रहेगा और ये पेपर भी, ये एक यंत्र के जैसा है, आप समझ लीजिए, और आप इसको अपने पोर्टफोलियो के साथ रखेंगे। तो ये मैं आपके सामने ड्रॉ करूँगी और इसको आप अपने पोर्टफोलियो के साथ ही रखेंगे। शायद रिफ्लेक्शन होगा तो आ, आपको नहीं दिखेगा, लेकिन मैं इसको क्लोज़ कर दूँगी। तो आप इसको जो है स्क्रीनशॉट करके और इसको कलर भी करना है तो आप इसको कलर कर लीजिएगा और उसके बाद अपने पोर्टफोलियो के साथ इसे रख लीजिएगा। तो ये है शिव पार्वती का बहुत ही पावरफुल और मैजिकल यंत्र है, जिसको आप करेंगे हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि आपको उसका रिज़ल्ट ज़रूर से ज़रूर मिलेगा। लेकिन आपको सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपको खुद में भी बिलीफ होना चाहिए कि आप जो भी काम कर रहे हैं वो उसमें आप सफल ज़रूर होंगे। बिना सफल, बिना किसी आपके लक्ष्य के आप कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। अगर आपको उस मुकाम पे पहुंचना है तो आपको खुद में विश्वास करना पड़ेगा और अगर आपके मन में थोड़ी सी भी नेगेटिविटी आएगी तो यूनिवर्स भी आपको वही चीज़ देगा। यूनिवर्स आपके पास वही चीज़ें भेजता है जो आप उसके थ्रू उसके पास भेजते हैं। अगर आपने यूनिवर्स में भेजा है कि आपको बिग कार चाहिए, बड़ा घर चाहिए, बंगलो चाहिए, थोड़ा वक्त लगेगा फ्रेंड्स, लेकिन वो चीज़ आपके पास ज़रूर आएगी अगर आपने उसमें क्वेश्चन मार्क या नेगेटिव चीज़ साथ में नहीं भेजी है। अगर आपने यूनिवर्स में भेज दिया कि आपको ये चीज़ चाहिए तो चाहिए। अब ये यूनिवर्स का काम है। आपने कहते हैं ना कि पेपर पेन पे जब हम कहीं लिस्ट बनाते हैं, कहीं शॉप पे जाते हैं तो लिस्ट बना करके हम शॉपकीपर को दे देते हैं। अब शॉपकीपर का काम है कि वो चीज़ आपको अवेलेबल करवाए। कैसे करवाएगा? तो यूनिवर्स भी हमारे साथ यही करता है और वो ये उसका काम है कि वो कहाँ से अवेलेबल करवाएगा चीज़ें। आपका काम है ऑर्डर कर देना कि ये ये चीज़ें हमें चाहिए, वो आपको ला करके दे देता है। तो यूनिवर्स का भी काम यही है आपका कि आप ऑर्डर करके यूनिवर्स को भेज दें और यूनिवर्स आपको वो वापस करेगा। लेकिन उसके एक चीज़ सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपको उसमें नेगेटिव चीज़, नेगेटिव थॉट नहीं लानी। नेगेटिव थॉट आएगी तो आपका जो ड्रीम है वो कभी भी पूरा नहीं होगा। तो फ्रेंड्स ये मैंने यंत्र बना दिया है और इसमें कलर भी है। तो ये जो ऊपर का है इसको आपको ब्लू कलर करना है और ये जो नीचे का है, दो यंत्र, मतलब एक साथ दो यंत्र हैं, तो नीचे वाले को रेड से करना है। अभी मैं स्क्रीन के सामने इसको लेके आती हूँ। जस्ट सी this, ये जो है ये ब्लू कलर का जाएगा और ये जो है नीचे वाला ये रेड कलर का जाएगा। तो आप ऐसा ड्रॉ करेंगे और ड्रॉ करके इसको फ्रेंड्स, ड्रॉ करने के बाद आप इसे अपने पोर्टफोलियो के साथ रखेंगे और जब आप इसको रखेंगे तो आपको खुद महसूस होगा कि ये कितना पावरफुल है और मैजिकल है। इसके अलावा है कि आप जब भी इंटरव्यू के लिए जाते हैं आप अपना दाहिना पैर घर के बाहर रखें। और इसके अलावा है कि इसके पहले भी एक मैंने वीडियो बनाई तो उसमें भी मैंने बताया था कि गाय और बछड़े की फ़ोटो आपको नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट जोन में रखनी है और घर से जब भी इंटरव्यू के लिए आप जा रहे हैं तो आप उस फ़ोटो को ज़रूर दे करके जाएं। गणेश भगवान की पूजा करके जाएं। गणेश भगवान बुद्धि के देवता हैं, वो आपकी प्रोफाइल को आगे बढ़ाने के लिए, आपके करियर के लिए बहुत ही हेल्पफुल करते हैं। तो गणेश भगवान की पूजा ज़रूर करके जाएं और पॉसिबल हो तो इंटरव्यू के लिए आप जब भी जाते हैं तो रेड कलर का कुछ यूज़ करें। अगर शर्ट या ड्रेस नहीं यूज़ कर सकते तो एक रुमाल तो ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। तो रेड कलर के रुमाल अपने पर्स में रखें, आप खुद देखेंगे इसका आपको इफ़ेक्ट कितना ज़्यादा मिलेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, और जाते जाते बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें।